जी हाँ आईए भाईया जी जरासा ध्यान दिजिए इधर हमारी परचारगारी आ गई है जिसको आप धून रहे थे जी हाँ क्योंकि हम आते हैं दो-तिन दिनों पर आपके बीच आपके गली में आपके मुहले में जी हाँ आपने सही सुना है ये परचारगाई लाई है महादेब मलहम जी हाँ महादेब मलहम जिसका आपने नाम सुना होगा सरीर के किसी भी भाग में दाद हो गया है, खुजली हो गया है, दिनाई हो गया है या किसी भी परकार का चर्म रोग है दो से चार दिन आप लगा कर देखिए तो आपने धेर सारे मलहम को लगाया होगा लेकिन महादेब मलहम जैसा नाम वैसा काम 108 परकार की जरीबूटियों से बना कर कई परकार के तेलों में मिला कर इस घोल को तयार करके हम बनाए हैं मलहम जी हाँ, महादेब मलहम जो की बरसों से बिक रहा है और धेर लोगों का चर्म रोग दिनाई को ठीक कर रहा है जी हाँ महादेव मलहम यानि की चर्म रोग छू मंतर जी हाँ आईए ले जाईए छोटी डिब्बी बरी डिब्बी हर साइज की डिब्बी हम लाएं हैं जी हाँ 10 रुपिय की डिब्बी 20 रुपिय की डिब्बी 30 रुपिय की डिब्बी 40 रुपिय की डिब्बी जैसा लेना है ले जाईए एक बार लगाईए फिर विश्वास कीजिए जी हाँ जिसने लगाया है उनसे पूछिए महादेव मलहम के बारे में कुछ नहीं करना है नह से करके धीरे धीरे इस पर लगा देना है छोड़ देना है पहले दीन से आराम रुजाएगा दूसरे दीन से खुजली खर्रा एक दीमा मूर जाएगा तीसरे दीन जर से खत्म कर देगा यही तो है महादेब मलहम का फाइदा जी हाँ आईए समझना है तो हमारे पास आईए ले जाईए महादेब मलहम हम लाएं है जितना लेना है उतना ही ले जाईए और अच्छा फाइदा दे तो दूसरों को भी बताईए जी हाँ विश्वसनिय गारेंटेट और आयरुवेदिक बीना कोई साइड इफेक्ट के जी हाँ लगाईए और चर्मरोग से अराम पाईए नोचते नोचते परिसान हो गए हैं अब घबराना नहीं है नोचना नहीं है सरमाना नहीं है जी हाईए ले जाईए नोचनी सार गारी के जरीए आपके लिए